कम्प्लीट इंग्लिश ग्रामर की बेसिक से लेके एडवांस ठीक प्री ओफ क्वास्ट सात बजे हलो स्टूडन वेल्कम टू माई चानल अजब गजब इंग्लिश जिसे आप एज भी कहते हो तो कैसा है बच्चा पाटी आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे मैं आपसे आज एक चीज़ शेयर करना चाहती हूँ जब मैंने रोट टू 90 जो सीरीज था मेरा ठीक है ना जो रोट टू 90 सीरीज था क्लास 10 की ठीक है वो बहुत अच्छी रही बच्चों ने काफी प्यार दिया बहुत सपोर्ट दिया और इवन जब exam हुआ तो बच्चे को अच्छे response मिले मुझे कि माम आपकी जो सीरीज थी जिसने हमें बहुत जादा help करी और उसी से inspire होके ठीक है ना और बहुत लोगों के suggestion के बाद मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ complete English grammar मतलब क्या मैं आज एक course जो है ठीक है ना course launch कर करने जा रहे हूं सभी student के लिए जो भी school going student है ठीक है या कोई भी इंसान जो competitive exam की preparation कर रहा है आप सभी को पता है जो हमारा English subject है English जो language है ना वो हर जेगे बहुत जादा काम आदी है तो इसी को मद्दे नजर रखते हुए मैं एक complete English grammar course जो है वो आज launch कर रही हूँ अपने channel पर और इस particular course में आपको क्या मिलेगा वो पहले देख लो फिर कब इसकी classes होंगी किस परीके से होंगी वो भी मैं बताती हूँ धांजे समझना पहले तो आप ये देख लो ये रहे वो सारे topics ठीक है ये रहे वो सारे topics जो हमने cover करने हैं ठीक है ना क्योंकि मेरा एक ही target है कि basic से लेके advanced ठीक है ना basic से लेके advanced तक कि सारी grammar में आपको करवा दूँ क्योंकि इससे आपको क्या help होगा कि चाहे आप एक school student हो या फिर आप competitive exam की तयारी कर रहे हो ठीक है ये ही topics हैं जिसमें से questions पूछे जाते हैं ये ही वो topic हैं जिने हमने अच्छे तरीके से cover करना है और इन वरने को दे दे ठीक है ना या फिर क्या हो आपका rearrange करने के लिए दे ठीक है अगर आपको इन सारे topics पे अच्छी command है और command भी कैसे concept की clarity के साथ और आपको पता है अजब गजब English का मतलब ही क्या है concept की clarity ये एक channel नहीं बलकि एक ऐसा platform है जहाँ पर आपको concept की clarity प्रवाइड क के लिए लेकर आ रहे हैं क्योंकि हमने देखा है most of the time क्या होता बच्चे grammar जाना वो पढ़ना शुरू करते हैं वो इस level से होता है उनको समझ में नहीं आता है तो इस वज़े से मैं start करूंगी alphabet से जो हमारे ABC है ठीक है यहां से start करूंगी मतलब क्या बिलकुल zero से चलूंगी और आपको hero बना दूंगी ठीक है हम alpha भी पढ़ेंगे फिर sounds पढ़ लेंगे ठीक है फिर words क्या होते हैं फिर part of sentences फिर part of speech उस तरीके से हर चीज़ को ही हम cover कर देंगे तो यह रहा topic जो हम अपने course के under cover करेंगे कब करेंगे कैसे करेंगे वो मैं आपको अभी बताती हूँ मैं screen भी clear कर देती हूँ ताकि आप इसका screenshot ले लो कि आपके help होती रहेगी कि कौन सा topic है कौन सा chapter जो है वो हमने जो है यहाँ पर cover करना है अब ध्यान से समझते जाना आगे हमने क्या करना है किस तरीके से करना है देखो यह जो है complete English grammar course है जो basic से लेके advanced की तरब जाएगा और इस बिल्कुल free of cost मैंने पहले ही अपने चानल पर promise किया था कि YouTube पर ठीक है कभी भी आपको paid course जो है वो नहीं promote की चाहेगी कि आप मेरा paid course जो है वो purchase कर लो नहीं हम सब कुछ आपको free में देंगे ठीक है ना हम सब कुछ आपको free में दे रहे हैं तो यह जो course है यह भी बिल्कुल free है basic से advanced की तरफ complete grammar ठीक है ना और course जो है इसकी timing क्या होगी 7 बजे ठीक है 7 बजे शाम को class हुआ करेगी ठीक है कब कब हुआ करेगी तो two days two days का gap होगा ठीक है और तीसरे दिन एक video आया करेगे YouTube पे जैसे आप देखो आज कौन सा दिन है Saturday है ठीक है अगर मैंने Saturday को video जो है वो upload किया तो Sunday और Monday छोड़ दूँगी ठीक है फिर मैं Tuesday को video upload करूँगी फिर Wednesday फिर Thursday छोड़ दूँगी फिर Friday को video upload करूँगी ठीक है फिर Saturday Sunday छोड़ दूँगी फिर Monday को video upload करूँगी मैंने ऐसा इस वज़े से किया है ताकि आपको time मिले ठीक है बाकी चीज़े अगर आप job करते हो चाहे आप study करते हो तो बाकी जितने भी subjects हैं जितने भी आपके बाकी work है ठीक है उन सभी को आप time दे सको लेकिन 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 एक चीज़ याद रखना सिरफ और सिरफ क्या करन है आपने एक घंटा ठीक है एक घंटा आपने खुद को देना है जिससे क्या होगा आपकी grammar जो है ठीक है आपकी grammar है वो अच्छी तरीके से strong हो जाएगी ठीक है उसके बाद हम अपने channel पर ठीक है speaking की classes भी आपको free of cost provide करेंगे ठीक है तो यह रहा हमारा जो complete English grammar course है basic से लेकि advance तक उसकी पूरी planning इसका पर चाहो तो आप screenshot ले लो ठीक है ना एक चीज़ या देखना free of cost है कोई भी हम पैसे चार्ज नहीं कर रहे हैं हम यह नहीं करेंगे कि कुछ चीज़ है आपको मैंने YouTube पे पढ़ा दी और मैंने कहा कि आप मेरा paid bag join कर लो और बहां पे हम remaining topic करेंगे ऐसा बिलकुल भी नहीं है मेरा channel free of cost है सभी के लिए है आप आईए सभी के सभी जितने भी all videos जो है वो सभी के सभी आपको YouTube पर ही मिलेंगे ठीक है आपको कोई paid course join करने की जरूरत नहीं है ठीक है ना आप अपना time जो है वो हमें दे रहे हो इससे बड़ी बात हमारी ले topics को cover करना है यह आपको help करेगी आप इसका screenshot ले लो और एक चीज़ याद रखना timing बिलकुल भी मत भूलना 7 p.m. ठीक है ना evening में after two days gap ठीक है दो दिन का gap होगा और तीसरे दिन वीडियो मिलेगी 7 वजे ठीक है ना संध्या को ठीक है शाम के 7 वजे 7 पीम और यह रहे सारे के topics जो हम cover करेंगे I hope कि आपको यह वाला जो series है हमारा जिसमें हमने complete English grammar का course आपको provide करना है चिक करना सभी school students के लिए और सभी उन लोगों के लिए जो competitive exam की तयारी कर रहे हैं और वो यह सोचते हैं कि जो English है वो बहुत साथा tough है हमसे नहीं होगा तो आप हमारे साथ जुड़ जो है वो cover करेंगे और आपको कोई पैसा नहीं देना आपके जेब से एक रुपया एक पैसा भी हम नहीं ले रहे हैं तो I hope कि आप मेरे इस course से जुड़ोगे और हमारे साथ आकर English सीखोगे और अपनी जो grammar है उसे strong करोगे तो मिरती हूँ मैं आपको first वीडियो में जिसमें हम alphabets ठीक है English alphabets क्या होते हैं वो discuss करेंगे detail में और chapter wise हम 41 chapter जो है वो cover कर लेंगे और ये आपको help कर देगी हर तरीके के competitive exams को clear करने में चाहिए आप किसी भी class के student हो तो grammar आपकी strong हो जाएगी हमेशा की तरह आज भी यही एक बात कहूंगी अगर आपको लोगेगी मेरे चानल पर आगर आपका time utilize हुआ है यहां से आपको कुछ valuable information मिली है तो मेरे चानल को subscribe कीजेगा वीडियो को like कीजेगा और वीडियो को share कीजेगा मिलते हैं आपको next वीडियो में जिसमें हम अपना फॉर्स चैप्टर जो है वो discuss करेंगे तब तक के लिए हस्ते रहेगा मुस्कराते रहेगा और अपने आसबास की एर्या को साव सुत्रा रखेगा बाबाय टेक केर और वाब गुद दे